नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel SK job alert में। इस चैनल पे आपको रोजाना गवर्नमेंट जॉब और एजुकेशन से जुड़ी लेटेस्ट और इम्पोर्टेंट अपडेट्स दी जाती है। तो चलिए दोस्तों, देख लेते हैं आज की ताज़ा अपडेट। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Guru Jambheshwar university science and technology Hisar, MDU university Rohtak, Kurukshetra university Kurukshetra और गुरुग्राम यूनिवर्सिटी में आपके एडमिशन्स और मेरिट लिस्ट की अपडेट्स के बारे में। ठीक है जी, तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। जिन कैंडिडेट ने इन यूनिवर्सिटियों में पीजी के एडमिशन्स के रिगार्डिंग अप फॉर्म को अप्लाई किया हुआ था, ठीक है जी। और जो मेरे दोस्त इस चैनल पे पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, जिससे कि मेरे लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब और एजुकेशन से जुड़ी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। तो चलिए दोस्तों, बिना समय वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करें गुरु जम्भेश्वर यूनिवर्सिटी में होने वाली पीजी की फिजिकल काउंसलिंग के रिगार्डिंग। तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, हम उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं, gust.ac.in। ठीक है जी, इस साइट पे आने के बाद में आप एडमिशन के पोर्टल पे जैसे आएंगे तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, fourth counselling of all PG programme will be held 16 सितंबर 2022 को। ठीक है जी, और उसके रिगार्डिंग कुछ जो सीट वैकेंट है तो उसका यहाँ पे आपको सारा शेड्यूल दिया हुआ है। ठीक है जी, तो आप इसको चेक करके कल फिजिकल काउंसलिंग में आ सकते हैं यदि इसमें आपकी सीट वैकेंट है तो, और नहीं है तो भी अगर आप आएंगे तो अच्छी बात है। अगर यदि कोई सीट वैकेंट रही कैटेगरी वाइज तो आप आएंगे तो आपका एडमिशन हो सकता है। ठीक है जी, ये तो थी आपकी फर्स्ट गुरु जम्भेश्वर यूनिवर्सिटी में पीजी की काउंसलिंग के रिगार्डिंग। अब बात करते हैं आपकी जो सेकंड अपडेट आई है। सेकंड आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, हम कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं। जो आपकी पीजी के एडमिशन्स के रिगार्डिंग फर्स्ट मेरिट लिस्ट आई हुई थी उसका मैंने व्हाट्सएप पे और इंस्टाग्राम पे स्टेटस और स्टोरी शेयर कर दी थी। भी जिन कैंडिडेट के फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम आया हुआ है तो अपना वहाँ पे डिटेल चेक कर सकते हैं, जिन कैंडिडेट ने पीजी के एडमिशन्स के रिगार्डिंग अप्लाई किया हुआ था। ठीक है जी, यदि किसी कैंडिडेट ने अभी तक चेक नहीं किया है या फिर पीडीएफ फाइल डाउनलोड नहीं हो रही है तो आप मैं बता देता हूँ आप किस तरह से अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। तो आप जैसे कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे kuk.ac.in। ठीक है जी, इस साइट पर आने के बाद में आप इस ऑप्शन पर आएंगे एडमिशन्स पे। जैसे आप एडमिशन्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका एक न्यू वेब पेज ओपन हो जाएगा। न्यू वेब पेज ओपन होने के बाद में आपको यहाँ पे आना है KUK admission portal click here. ठीक है जी, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा तो वीडियो थोड़ी लंबी भी हो सकती है, तो पेशेंस रखिएगा क्योंकि उस उसमें आपको क्या रहेगा, कि जब आपकी नेक्स्ट टाइम में जब आपकी अपडेट आएगी सेकंड काउंसलिंग के रिगार्डिंग मेरिट लिस्ट लगेगी तो आप आराम से चेक कर सकेंगे, ठीक है जी। तो अब यहाँ पे आप ये चेक कर सकते हैं Kurukshetra university Kurukshetra admission portal पे जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो फिर से आपका न्यू वेब पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है जी। न्यू वेब पेज ओपन होने के बाद में आपको क्या करना है, आप अगर कंप्यूटर मोबाइल में करें मोबाइल में करें तो आपको बिल्कुल सेम ही स्क्रीन आएगी, ठीक है जी। आज सुबह से कमेंट आ रहे थे, पर अब यहाँ पे चेक कर सकते हैं, यहाँ पे आपको मेरिट लिस्ट दिखाई नहीं देगी यदि आप मोबाइल में ओपन कर रहे हैं तो। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आप यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हो तीन डॉट आ रहे हैं, ठीक है जी। तीन डॉट पे जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको ये करना है डेस्कटॉप साइट पे, ठीक है। डेस्कटॉप साइट पे करने के बाद में ये पेज पूरा ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं साइट पे, साइड में आपकी ये मेरिट लिस्ट की डिटेल दी गई है, ठीक है। जैसे आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे फिर आप यहाँ पे देखते हैं पी जी यू टी डी और उसकी मेरिट लिस्ट यहाँ पे आपकी आई हुई है। तो आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो ये आप ये चेक चेक कर सकते हैं जो मैंने आपको व्हाट्सएप पे, इंस्टाग्राम पे और यूट्यूब की स्टोरी में शेयर किया था, वो सेम पेज आपका यहाँ पे आ चुका है। यहाँ पे आप चेक कर सकते हो कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी कुरुक्षेत्र की फर्स्ट मेरिट लिस्ट आई हुई है पीजी के एडमिशन्स के रिगार्डिंग। तो यहाँ पे सीरियल नंबर दे रखा है भी कितने कोर्सों के रिगार्डिंग आपकी फर्स्ट मेरिट लिस्ट रिलीज़ की गई है। यहाँ पे आपके कोर्स की डिटेल दी गई है और यहाँ पे क्लिक here to download, आप इस लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे टोटल कितने कोर्स के रिगार्डिंग आपकी फर्स्ट मेरिट लिस्ट रिलीज़ की गई है कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी में। तो आप देख सकते हो सेवेंटी सेवन वेरियस प्रकार के कोर्स है जिसकी फर्स्ट मेरिट लिस्ट रिलीज़ की गई है, ठीक है जी। तो ये आपकी लिस्ट आप आई हुई है, आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। मैं आपको एक डाउनलोड करके और बता भी देता हूँ किस तरह से आप चेक कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं first merit list of MSc math, ठीक है जी, एमएससी मैथ के रिगार्डिंग। तो आप जैसे इस दिए हुए लिंक पे क्लिक करेंगे तो ये आपके इस पर कंप्यूटर या मोबाइल में ओपन हो जाएगा, ठीक है जी। ओपन होने के बाद में आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे आपको क्लिक करना है ओपन के ऑप्शन पे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके कंप्यूटर या मोबाइल में ये पीडीएफ फाइल में सेव हो जाएगा। सेव होने के बाद में सबसे पहले आप ये देख सकते हो आपकी मेरिट लिस्ट आई हुई, उसके बाद में उसका क्या प्रोसेस रहेगा वो मैं आपको अभी थोड़ी देर में बता देता हूँ। तो आप किस तरह से चेक करें, यहाँ पे सीरियल नंबर दे रखे हैं भी कितने कैंडिडेट का फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम आया हुआ है, कैंडिडेट का नाम है, अप्लीकेशन नंबर जो आपने फॉर्म को अप्लाई किया तो आपकी अप्लीकेशन नंबर है, कैंडिडेट के मदर्स नेम है, ठीक है जी। यहाँ एमिटेड कैटेगरी कौन सी कैटेगरी से अप्लाई किया था और यहाँ पे मेरिट पॉइंट्स दे रखे हैं, ठीक है जी। ये मेरिट पॉइंट्स किस वजह से इतनी इतनी हाई कट ऑफ गई हुई है, तो इसमें आपकी बीए या फिर जो आपने ग्रेजुएशन करके उसके मार्क्स मिले हैं, करिकुलम एक्टिविटी या फिर किसी पार्टिसिपेट किया गेम में, ठीक है जी, या कोई अदर करिकुलम एक्टिविटी के रिगार्डिंग आपके यहाँ पे कुछ मार्क्स ऐड किए जाते हैं। कुछ कैंडिडेट ने एनसीसी या एनएसएस ली होती है, या फिर आप प्रोस्पेक्टस में भी चेक कर सकते हैं भी किस वजह से इतने इतने मार्क्स उसमें ऐड करके ये आपकी हाई मेरिट बनी हुई है, ठीक है जी। तो आप प्रोस्पेक्टस में जाकर भी चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप कट ऑफ की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हो जो आपकी general category last cut off गई है उसमें लास्ट कैंडिडेट का नाम है सिमरन, ठीक है जी। यहाँ पे देख सकते हो सतानवे पॉइंट छः सौ नब्बे पे लास्ट कट ऑफ गई है। उसके बाद में ई डब्ल्यू एस की है, उसके बाद हरियाणा जनरल कैटेगरी है। और नेक्स्ट की हम बात करें तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो ई डब्ल्यू एस है, उसके बाद में एस सी कैटेगरी है, फिर डिप्राइड एस सी कैटेगरी है, फिर बी सी ए कैटेगरी की लिस्ट आई हुई है, उसके बाद बी सी बी की, और ये आपको यहाँ पर लास्ट ईयर चेक कर सकते हो, ठीक है जी। पंद्रह सितंबर 2022 का आज रिजल्ट रिलीज़ किया गया है। अब बात करते हैं जिन कैंडिडेट का फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम आया हुआ है, अब उसका क्या नेक्स्ट प्रोसेस रहने वाला है। तो प्रोसेस के रिगार्डिंग आप यहाँ पे कंप्लीट डिटेल दी हुई है, आप इसको चेक कर सकते हैं, ठीक है जी। तो अब कैंडिडेट को अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवानी पड़ेगी, ठीक है जी। और यहाँ पे चेक कर सकते हैं ये प्रोसेस अब कब से कब तक चलेगा, तो 15 सितंबर से लेकर के 19 सितंबर तक अपने ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रहेगी और आपको फ़ीस सबमिट करवानी है, ठीक है जी। और फीस सबमिट के बारे में आपको यहाँ पे बताया गया, फ़ीस आपकी ऑनलाइन सबमिट रहेगी, ठीक है जी। और यहाँ पे आप पूरा प्रोसेस चेक कर सकते हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है जी। और जिस डिपार्टमेंट में यानी कि जिस सब्जेक्ट्स के आपकी मेरिट लिस्ट आई हुई है, जिस सब्जेक्ट्स के लिए आपने अप्लाई किया है, उसी डिपार्टमेंट में आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट चेक होंगे, जिसमें आपके देख सकते हो कैटेगरी सर्टिफिकेट, रेजिडेंसी सर्टिफिकेट, परिवार पहचान पत्र, इनकम सर्टिफिकेट, वेटेज सर्टिफिकेट जो आपने लगाए हुए थे जिसके अनुसार आपको एक्स्ट्रा मार्क्स दिए गए हैं, ठीक है जी। उसके बाद करेक्टर सर्टिफिकेट, आपकी जो दसवीं बारहवीं ग्रेजुएशन में जो आपने की हुई है उसके आपके डीएमसी या आपके सभी चेक होंगे। ये आपके पंद्रह से लेकर उन्नीस तारीख का शेड्यूल दिया हुआ है। उसके बाद में आपकी उन्नीस के बाद में बीस को शायद नेक्स्ट शेड्यूल रहेगा सेकंड काउंसलिंग के रिगार्डिंग, या फिर आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे भी जा कर के चेक कर सकते हैं भी आपकी नेक्स्ट कट ऑफ कब लगे सेकंड काउंसलिंग के रिगार्डिंग, ठीक है जी। तो इस तरह से आपको कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी में आपकी जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट लगी हुई है तो आप इसको चेक कर सकते हैं। और टोटल आपको मैंने बता दिया कितने कोर्सों के रिगार्डिंग ये आपकी आई हुई थी, ठीक है जी। अब चलते हैं हम एम डी यूनिवर्सिटी की जो लेटेस्ट अपडेट्स आई हुई है इसके बारे में। तो नेक्स्ट आप ये चेक कर सकते हैं, हम एम डी यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं, M D U dot A C dot in, ठीक है जी। इस साइट पे आने के बाद में आप एडमिशन के पोर्टल पे आएंगे, वहाँ पे आप मेरिट लिस्ट को चेक कर सकते हैं, जो कि मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, ठीक है जी। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, कैटेगरीज में आएंगे तो यहाँ पे आपको मेरिट लिस्ट मिल जाएगी। मेरिट लिस्ट में आप आपकी जो लेटेस्ट अपडेट्स आई है वो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, जो कि आपकी second merit list of M A defence स्टडीज़ के रिगार्डिंग आई हुई है 15 सितंबर 2022 की आज की लेटेस्ट अपडेट्स है। उसके बाद provisional second merit list MA sociology session 2022-23, ठीक है जी, ये भी आज की अपडेट है। नेक्स्ट आपके सेकंड मेरिट लिस्ट आपकी एमए म्यूजिक वोकल की है। उसके बाद नेक्स्ट कोर्स आपका सेकंड प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आपकी एमए ड्राइंग एंड पेंटिंग के रिगार्डिंग है। उसके बाद नेक्स्ट आपकी एमए पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन 2 ईयर आपका जो कोर्स रहता है, ठीक है। उसके बाद में आपकी नेक्स्ट आपकी एमएससी फोरेंसिक साइंस की आई हुई है और उसके बाद में एमए योगा की है, ठीक है जी। ये आपके 4 से 5 प्रकार के वेरियस कोर्सेज की मेरिट लिस्ट आई है, तो मैं आपको एक डाउनलोड करके भी दिखा देता हूँ, ठीक है। जैसे कि फर्स्ट हम बात करें एमए डिफेंस स्टडीज़ के रिगार्डिंग, तो जैसे आप डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये आपके पीडीएफ फॉर्म में आपके कंप्यूटर या मोबाइल में सेव हो जाएगी, ठीक है जी। सेव होने के बाद में आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, कंप्लीट डिटेल दी गई है जिन कैंडिडेट का सेकंड मेरिट लिस्ट में नाम आया हुआ है। तो ऑल इंडिया कैटेगरी में एक कैंडिडेट का नाम है राहुल देव, ठीक है जी, बीसीए इंटरेस्ट में इनके मार्क्स हैं 48 है। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करें ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में वैकेंट है। नेक्स्ट आपके हरियाणा ओपन जनरल कैटेगरी में यहाँ पे कैंडिडेट के रोल नंबर, स्टूडेंट की आईडी, नाम, कैटेगरी, इंट्रेंस टेस्ट में कितने मार्क्स आए हैं, ठीक है जी, आप यहाँ पे कंप्लीट डिटेल चेक कर सकते हैं। इस तरह से यहाँ पे सभी का डिटेल वाइज रिजल्ट दिया गया है जिन कैंडिडेट का सेकंड मेरिट लिस्ट में नाम आया हुआ है। इसी तरह से आप second merit list MA sociology और ये वेरियस प्रकार के यहाँ से आप डाउनलोड करके चेक भी कर सकते हैं, ठीक है जी। अब बात करते हैं आपके गुरुग्राम यूनिवर्सिटी। तो ये आप देख सकते हैं हम गुरुग्राम यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं, Gurugram university dot A C dot in, ठीक है जी। तो इस साइट पे आने के बाद आप थोड़ा जैसे नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आप एडमिशन के ऑप्शन में आएंगे, तो यहाँ पे आपको आज की लेटेस्ट अपडेट्स मिल जाएगी। 15 सितंबर 2022 open counselling for MSc mathematics to be held on 16 सितंबर 2022, ठीक है। यानी कि जो आपकी कल एमएससी मैथ के लिए ओपन काउंसलिंग होगी उसमें कैंडिडेट के लिस्ट में नाम आए हुए हैं तो उन्हें ओपन काउंसलिंग में जाना है, ठीक है जी। वो मैं आपको अभी थोड़ी देर में बता देता हूँ। इसी तरह एमए पॉलिटिकल साइंस की भी आपके 16 सितंबर को होनी है, ठीक है जी। ये दो लेटेस्ट अपडेट्स आई हुई थी और ये आपके पहले हो चुकी हैं। उसके रिगार्डिंग एक और आई है आपकी जो ओपन काउंसलिंग एमबीए 2 ईयर की होनी है, ये देख सकते हो आपकी 16 सितंबर को होनी है, ठीक है जी। तो मैं आपको एक डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। तो आप जैसे फर्स्ट पे आएंगे open counselling for MSc mathematics जो कि आपकी कल होनी है, तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपके पीडीएफ फॉर्म में डाउनलोड हो जाएगी, ठीक है जी। और डाउनलोड होने के बाद में आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं department of mathematics first open counselling schedule on, जो कि 16 सितंबर 2022 को for provisional admission in programme mathematics की डिटेल नंबर दे रखा है भी कितने कैंडिडेट का फर्स्ट मेरिट लिस्ट में ये काउंसलिंग के रिगार्डिंग नाम आए हुए है, एप्लीकेशन नंबर दे रखा है, कैंडिडेट का नाम है और उन्होंने इंटरेस्ट टेस्ट में कितने मार्क्स प्राप्त किए हैं और यहाँ पे उनकी कैटेगरी भी दी हुई है, ठीक है जी। तो।
हम ये इसमें देख लेते हैं और टोटल कितने कैंडिडेट को, यानी कि टोटल 62 कैंडिडेट को फर्स्ट फिजिकल काउंसलिंग के लिए बुलाया गया है, ठीक है जी। और यहाँ पे इसका आप शेड्यूल चेक कर सकते हो, इसमें कौन कौन सा प्रोसेस को फॉलो करते हुए आपको काउंसलिंग में जाना है, ठीक है जी। आपकी जो ओपन काउंसलिंग के रिगार्डिंग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का शेड्यूल है वो 16 सितंबर को सुबह साढ़े नौ बजे होगा, ठीक है जी। वो कहाँ पे होगा तो यहाँ पे आप ये चेक चेक कर सकते हो, रूम नंबर 306 third floor campus Gurugram university Gurugram में, ठीक है जी। और ये अदर डिटेल आप इसमें चेक कर लीजिएगा। तो ये आपका गुरुग्राम यूनिवर्सिटी में भी पीजी के एडमिशन्स के रिगार्डिंग काउंसलिंग का शेड्यूल आया हुआ है, ठीक है जी। इसी तरह एमए पॉलिटिकल साइंस का है और एमबीए सेकेंड ईयर का है। तो अगर मैं आपको सारी डिटेल से बताऊंगा तो वीडियो काफ़ी लंबी और बड़ी हो जाएगी और आप बोर भी हो जाएंगे। जिन कैंडिडेट को जो जिस जिस यूनिवर्सिटी के रिगार्डिंग अपडेट चाहिए उसके रिगार्डिंग मैंने आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन बता दी है, ठीक है जी। और जिन कैंडिडेट का जैसे कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी में किसी कैंडिडेट का फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम आया, नाम नहीं आया तो उदास होने की ज़रूरत नहीं है, आपका सेकंड में आ जाएगा। अगर सेकंड में बाई चांस नहीं आता है तो आपको उसके बाद में यदि कोई सीट वैकेंट रहती है तो आपकी फिजिकल काउंसलिंग भी करवाई जाएगी, जिसमें आपका एडमिशन ज़रूर हो जाएगा, ठीक है जी। और इससे पहले भी मैंने आपको बता रखा था भी आप किसी भी एक यूनिवर्सिटी के लिए अप्लाई मत करो, 2 से 3 यूनिवर्सिटी में ज़रूर अप्लाई करो, ठीक है जी। क्योंकि किसी में तो आपका मेरिट वाइज था और किसी में आपका इंटरेस्ट टेस्ट हुआ था, तो उस हिसाब से आप ये चेक कर सकते हो। यहाँ पे आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बता दी है, ठीक है जी। और एडमिशन्स के रिगार्डिंग, गवर्नमेंट जॉब्स के रिगार्डिंग, कट ऑफ के रिगार्डिंग, काउंसलिंग के रिगार्डिंग आपकी कोई क्यूरी है, कुछ पूछना चाहते हो तो आप मेरे को इंस्टाग्राम आईडी SK JOB ALERT 2020 पे फॉलो करके मैसेज भी कर सकते हो, जिसका रिप्लाई आपको ज़रूर मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक लेटेस्ट और इम्पोर्टेंट अपडेट्स के साथ में। इसी के साथ धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।